नमस्कार, मैं हूं नेहा वर्मा और आप देख रहे हैं Samachar Express. अब हम आपको ले चलते हैं छत्तीसगढ़ बुलेटिन की ओर, जहां छत्तीसगढ़ से जुड़ी नौ घटनाएं सामने आई हैं। एसपी की छापेमारी में सात पुलिसकर्मी जुआ खेलते हुए गिरफ्तार। मंत्री के निजी सहायक ने सरकारी रिकॉर्ड में छेड़छाड़ करके करा ली जमीन की रजिस्ट्री। कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए तैयार हो रहा है 750 से अधिक बिस्तर का कोविड केयर सैंटर। नारायणपुर में लॉकडाउन के दौरान बकरीद एवं रक्षाबंधन पर्व के लिए दी गई आंशिक छूट। मॉल में आवाजाही चालू रखने पर मॉल संचालक पर कार्यवाही, लगा दस हजार रुपए का जुर्माना। दुर्ग भिलाई में रक्षाबंधन के इस त्यौहार में भाइयों के लिए बन रही है वैदिक राखियां। मानवता हुई शर्मसार, शव को पोस्टमार्टम के लिए ले जाना पड़ा 70 किलोमीटर दूर। पुलिस की मुस्तैदी से चोरी करने के डेढ़ घंटे बाद ही पकड़े गए दो चोर। चलिए अब आपको विस्तार से बताते हैं छत्तीसगढ़ की सभी खबरें। छत्तीसगढ़ के कवर्धा जिले में एसपी ने छापेमारी कर बड़ी कार्यवाही की है। सिटी कोतवाली थाना इलाके के गोठिया रोड के पास सुनसान मकान में दबिश देकर पुलिस ने सात पुलिसकर्मी समेत आठ लोगों को जुआ खेलते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। अपराधियों पर लगाम लगाने के बजाय पुलिस खुद अपराधी बन रही है। घटना के बाद से पुलिस विभाग में हड़कंप मचा हुआ है। पुलिस के मुताबिक मुखबिर की सूचना मिली थी कि बड़ी संख्या में अवैध कारोबार चल रहा है और पुलिसकर्मी भी जुआ खेल रहे हैं, जिस पर एसपी के एल ध्रुव ने टीम के साथ घर में छापा मारा, जहां से चार पुलिस आरक्षक, एक सहायक आरक्षक, दो नगर सैनिक और एक अन्य व्यक्ति को धर दबोचा। इनके पास से पुलिस ने पच्चीस हजार सात सौ रुपए की धनराशि जब्त की है। गिरफ्तार किए गए आरोपियों में शिव साहू, रामविलास आड़ीले, रेखलाल सोनकर, ऑफिस खान, विजय धुर्वे, राजू साकत, राधेश्याम बर्वे, मुकेश शर्मा शामिल है। सभी के खिलाफ पुलिस ने जुआ एक्ट के तहत कार्यवाही की है। एसआई संतोष ठाकुर ने कहा कि पकड़े गए सभी पुलिसकर्मियों के खिलाफ निलंबन की कार्यवाही की जाएगी। छत्तीसगढ़ के कवर्धा से स्टेट हेड प्रणय अग्रवाल की रिपोर्ट। अब छत्तीसगढ़ से एक और बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां मंत्री के निजी सहायक द्वारा सरकारी रिकॉर्ड में छेड़छाड़ कर जमीन की रजिस्ट्री करने का मामला प्रकाश में आया है। आपको बता दें कि शासकीय भूमि, जो कि 2005 के पहले छोटे जाड़ का जंगल था, जिसके रिकॉर्ड में छेड़छाड़ कर निजी भूमि बताकर रजिस्ट्री कराने का मामला सामने आया है। बता दें कि मामला छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर का है, जिसमें जमीन के क्रेता राजेश वर्मा है, जो मंत्री अमरजीत भगत के निजी सहायक हैं।
उन्होंने 12 जून को एक फैजल सिद्दीकी की रजिस्ट्री तीन लाख बीस हजार में कराई थी। ये जमीन मैनपाट के आम गांव की है। इसका प्रथम दृष्टता प्रत्यक्ष प्रमाण यह है कि बिक्री नकल दस्तावेजों में बिक्री हेतु प्रभावित भूमि को पटवारी द्वारा चिन्हित नहीं किया गया, न ही पटवारी द्वारा इसका नक्शा जारी किया गया है। यह जमीन 2005 के पहले छोटे झाड़ का जंगल यानी शासकीय भूमि थी। इस मामले में गंभीर बात यह है कि उक्त भूमि पहले छोटे झाड़ का जंगल थी, जिसका बाद में पट्टा बनवाया गया। इसके चलते इसकी बिक्री दस्तावेज तहसीलदार एवं पटवारी से नहीं लिए गए और कुटरचना का दस्तावेज तैयार करा लिए गए। जानकारी के मुताबिक इस मामले में पटवारी ने दस्तावेज देने से इनकार कर दिया था, जिसका तबादला कर दिया गया। इसके बाद भी फर्जी दस्तावेजों के आधार पर रजिस्ट्री करा ली गई। आशंका जताई जा रही है कि दस्तावेज न देने की वजह से पटवारी का तबादला किया गया होगा। सेटलमेंट रिकॉर्ड में यह जमीन छोटे झाड़ के जंगल के रूप में शासकीय रिकॉर्ड में दर्ज है। स्थानीय लोगों के मुताबिक इसमें कुटरचना करके इसका फर्जी पट्टा लिया गया था। इसी वजह से मंत्री के निजी सचिव एवं विक्रेता ने बिक्री नकल तहसील कार्यालय से जारी नहीं करवाया। छत्तीसगढ़ के रायपुर से स्टेट हेड प्रणय अग्रवाल की रिपोर्ट। अब चलते हैं छत्तीसगढ़ में कोरोना से संबंधित खबर की ओर। कोरोना संक्रमित मरीजों के इलाज के लिए 750 से अधिक बिस्तर का कोविड केयर सेंटर तैयार होने की अंतिम स्थिति में पहुंच चुका है। यहां कोविड 19 के मरीज जल्द रखे जाएंगे। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ के दुर्ग भिलाई के कंचानदूर स्थित Chandulal Chandrakar memorial medical college में जल्द ही कोरोना से संक्रमित बिना लक्षण वाले मरीजों का इलाज आरंभ हो जाएगा। इसकी तैयारियां अंतिम चरण में हैं। कलेक्टर डॉक्टर सर्वेश्वर नरेंद्र भूरे एवं निगम आयुक्त ऋतुराज रघुवंशी ने मेडिकल कॉलेज अस्पताल का निरीक्षण किया। वे लगभग तीन घंटे सेंटर में रहे और उन्होंने कोविड केयर सेंटर से जुड़ी हुई अधोसंरचनाओं का अवलोकन किया। तैयारियों से उन्होंने संतुष्टि जताई। उन्होंने अस्पताल के संपूर्ण वार्डों का बारीकी से निरीक्षण किया। वार्डों में वेंटिलेशन की सुविधा से लेकर खिड़की, दरवाजे, टॉयलेट और बेड आदि की व्यवस्था का जायजा लिया गया। साथ ही उन्होंने हर वार्ड में हैंड सैनिटाइजर और हैंड वॉश रखने की उचित व्यवस्था के निर्देश भी दिए। कलेक्टर ने कैंपस में कोरोना वॉरियर्स की सुरक्षा के लिए इंतजाम भी देखे। इसके लिए उन्होंने पीपीई किट की उपलब्धता एवं कोविड वॉरियर्स के संक्रमण से सुरक्षा के लिए अन्य आवश्यक उपायों का अवलोकन भी किया। भिलाई आयुक्त ऋतुराज रघुवंशी के निर्देश पर निगम अमला संपूर्ण तैयारियों में जुटा हुआ है। स्वयं निगम आयुक्त कैंपस में उपस्थित रहकर व्यवस्था संभालते हुए हैं।
महापौर व भिलाई नगर विधायक श्री देवेंद्र यादव ने जिले में कोरोना के संक्रमण को ध्यान को रखते हुए सीसीएम मेडिकल कॉलेज को कोविड केयर सेंटर बनाए जाने को लेकर पहल की थी। कलेक्टर के निर्देश पर निगम प्रशासन की टीम पिछले तीन दिन से कंचादूर स्थित सीसीएम मेडिकल कॉलेज को कोविड केयर सेंटर बनाने की दिशा में कार्य कर रही है। वार्ड की साफ सफाई से लेकर अन्य कार्यों को पूरा करने में जुटी हुई है ताकि मेडिकल कॉलेज को पूर्ण रूप से कोविड हॉस्पिटल के रूप में तब्दील किया जा सके और यहां भर्ती होने वाले मरीजों को किसी भी प्रकार से परेशानियों का सामना न करना पड़े। सीएचएमओ ने बताया कि मेडिकल कॉलेज परिसर में सिर्फ कोरोना से संक्रमित बिना लक्षणों वाले मरीजों को भर्ती का इलाज किया जाएगा। मेडिकल कॉलेज तीन मंजिला है, यहाँ कुल 22 वार्ड हैं। इस कैंपस में भी रिक्त अन्य कैमरों का उपयोग किया गया जाएगा। मेडिकल कॉलेज कैंपस सीसीटीवी से लैस होगा। प्रवेश द्वार से लेकर वार्डों की गतिविधियों की सीसीटीवी कैमरे से मॉनिटरिंग की जाएगी। चिकित्सकों की टीम कैमरे के माध्यम से 24 घंटे भर्ती मरीजों पर नजर रखेंगे। निगम प्रशासन ने चिकित्सकों की सुरक्षा व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए हॉस्टल में चिकित्सकों के ठहरने की व्यवस्था भी की है। दुर्ग भिलाई से राजेंद्र गाड़े के साथ सुनील सोनी की रिपोर्ट। अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। छत्तीसगढ़ के नारायणपुर जिले में कोरोना संक्रमण को बढ़ने से रोकने के लिए नगरपालिका क्षेत्र में संक्रमण से बचाव एवं स्वास्थ्यगत आपातकालीन स्थिति को नियंत्रण में रखने के लिए 2 अगस्त तक का लॉकडाउन लगाया गया है, जिसमें कलेक्टर अभिजीत सिंह ने प्रतिबंधित गतिविधियों में आंशिक संशोधन करते हुए नवीन आदेश जारी किए हैं, जिसके अनुसार बकरीद पर्व को दृष्टिगत रखते हुए 31 जुलाई को शाम 4 से रात 8 बजे और 1 अगस्त को प्रातः 5 से 10 बजे तक चिकन एवं मटन मार्केट जो कि गोबरपत रोड के पास बरुखापारा में संचालित होता है, उसे खोलने की अनुमति प्रदान की गई है। इसके साथ ही 1 अगस्त को कुल 9 व्यक्तियों को प्रातः साढ़े सात बजे से साढ़े आठ बजे तक मस्जिद में नमाज हेतु अनुमति दी गई। नमाज के वक्त पुलिस विभाग द्वारा सुरक्षा व्यवस्था सुनिश्चित करने को भी कहा गया है। जारी आदेश में रक्षाबंधन पर्व को दृष्टिगत रखते हुए 30 जुलाई से 2 अगस्त तक प्रातः 10 से दोपहर 2 बजे तक राखी विक्रय के लिए क्रीड़ा परिसर, ऑडिटोरियम, सिनेमा हॉल के पास दुकान लगाने की अनुमति प्रदान की गई। दुकानों के बीच कम से कम 15 फीट दूरी रखने को कहा गया है। वहीं 31 जुलाई से 2 अगस्त तक मिठाई की दुकानों को खोलने की अनुमति प्रदान की गई है, जिनका समय प्रातः 10 से 2 बजे तक निर्धारित किया गया है। फुटकर सब्जी, फल एवं अंडा दुकानों हेतु निर्धारित स्थलों के अतिरिक्त नवीन बस स्टैंड व अंडे की दुकानों के रूप में संचालित करने वाली को अनुमति दी गई है। इसके अलावा प्रतिबंधात्मक अवधि में मां दंतेश्वरी स्वयं सहायता समूह बखुरपारा को रेडी टू ईट निर्माण कार्य की अनुमति प्रदान की गई। नारायणपुर से संवाददाता गेंदलाल मरकाम की रिपोर्ट।
अब रुक करते हैं अगली खबर की ओर। मॉल में रेजिडेंशियल आवाजाही चालू रखने पर मॉल के संचालक पर दस हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया। आपको बता दें कि शहर में बीते दिन छत्तीसगढ़ के दुर्ग के शिवम मॉल में कोरोना संक्रमित आधा दर्जन से ज्यादा संक्रमित कर्मचारी मिले हैं, जिसके बाद भी शिवम मॉल के संचालकों द्वारा शासन के नियमों की धज्जियां उड़ाते हुए मॉल के अंदर चार से पांच लोगों के रहने की व्यवस्था कर रखी थी, जबकि शासन के नियम के अनुसार मॉल को कंटेनमेंट जोन घोषित कर आवाजाही पूर्णतः बंद कर दी गई थी। इस बारे में दुर्ग जिला प्रेस क्लब के सदस्यों को सूचना मिलते ही सर्वप्रथम मॉल की वास्तु स्थिति देखी गई, जिसमें सूचना सही पाई गई। इसके बाद इस बारे में जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर गंभीर सिंह ठाकुर से चर्चा करने पर उन्होंने बताया कि मरीज मिलने के बाद बिल्डिंग को कंटेनमेंट जोन घोषित किया जा गया है, जिसकी जवाबदारी निगम प्रशासन की होती है। इस बारे में जब दुर्ग निगम आयुक्त से चर्चा की गई तो उनके द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए निगम अमला को बाजार प्रभारी दुर्गेश गुप्ता के नेतृत्व में भेजकर शिवम मॉल के संचालक अजय भट्टर को मौके पर बुलाया गया और जुर्माना की कार्यवाही की गई। इस मुहिम में दुर्ग जिला प्रेस क्लब के प्रयासों की सराहना करते हुए आयुक्त ने कहा कि जानकारी मिलते ही कार्यवाही की जाएगी। दुर्ग शहर में लॉकडाउन का आज पांचवा दिन है। जिला प्रशासन और निगम प्रशासन द्वारा बार बार अनुरोध अपील करने के बाद भी आम नागरिक लॉकडाउन का पालन नहीं कर रहे। इस संबंध में जागरूक जनता व मीडिया की सूचना पर निगम स्वास्थ्य विभाग अमला द्वारा शिवम मॉल का निरीक्षण किया गया, जहां पर मॉल में आवाजाही चालू रखी गई थी, जबकि कोरोना पॉजिटिव वर्कर मिलने के बाद मॉल को बंद कर दिया गया था, परंतु उसका रेजिडेंशियल उपयोग किया जा रहा था, जिसके कारण आयुक्त इंद्रजीत बर्मन निर्देशानुसार संचालक पर दस हजार रुपए का जुर्माना किया गया है। रैन बसेरा में शीलू देवी साहू द्वारा चाय नाश्ता को स्टॉल चलाया जा रहा था, जिसे दो हजार रुपए जुर्माना लिया गया। इसी प्रकार से निगम सीमा क्षेत्र के इंदिरा मार्केट, अग्रसेन चौक व चंडी मंदिर चौक पर कई जगहों पर लोगों द्वारा मास्क नहीं मिले, जिन्हें पचास रुपए और सौ रुपए का जुर्माना लगाया गया। बाजार क्षेत्रों में निर्धारित समय से अधिक समय पर व्यवसाय करने वाले चार लोगों से पाँच सौ रुपए और हजार रुपए तक का जुर्माना भी लिया गया। निगम आयुक्त ने आम नागरिकों से अपील कर कहा कि दुर्ग जिला और शहर में कोरोना संक्रमण के बढ़ते खतरे को देखते हुए पूर्ण लॉकडाउन का पालन अवश्य करें। दुर्ग भिलाई से राजेंद्र गाड़े के साथ सुनील सोनी की रिपोर्ट।
कार्रवाई की गई है श्री शिवम मॉल।
जैसा कि मैं एक घंटा पहले की बात है, आयुक्त महोदय ने मुझे बताया कि समस्त पत्रकार बंधु आए थे मेरे पास और उन्होंने शिकायत की है कि श्री शिवम मॉल में कुछ लोग रह रहे हैं और वहीं कुछ दिन पहले कि छः कोरोना पॉजिटिव पेशेंट आए थे और वहाँ के लोग उसके बाद में भी वहाँ पे तीन चार लोग रह रहे हैं, कर रहे हैं और आना जाना कर रहे हैं। तो कमिश्नर साहब ने तुरंत मुझे कहा कि जाइए आप वहाँ पे श्री शिवम मॉल में और वहाँ जाके वस्तु स्थिति से पता करिए कि क्या हो रहा है वहाँ पे। जब मैं यहाँ पे आया तो मॉल तो बंद था, लेकिन यहाँ पे दो तीन लोग ऊपर में रेसिडेंशियल रह रहे हैं जो राजस्थान से आए हुए बताए जा रहे हैं। और मैंने उनसे पूछा कि आप यहाँ कैसे रह रहे हैं, तो बोले हम लोग यहाँ चूँकि अब लॉकडाउन लग गया है इसीलिए हम लोग यहाँ रह रहे हैं। तो मैंने अभी पहले तो खेमलाल वर्मा साहब अपने एसडीएम साहब से बात किया तो उन्होंने कहा कि भाई अगर वो कोरोना पेशेंट पाए गए हैं वहाँ पे तो वो लोग वहाँ नहीं रह सकते हैं, उनको मा-, जो मालिक है उनको बुलाइए और उनको साफ-साफ कहिए कि वो लोग उनको शिफ्ट करें कहीं और। गार्ड रह सकता है, गार्ड बाहर में रह सकता है, चूँकि चौकीदारी का मामला है। और उसके बाद में मैंने अपने कमिश्नर साहब को भी अवगत कराया तो इंद्रजीत बर्मन साहब जो हमारे कमिश्नर हैं उन्होंने कहा कि नहीं, अगर कोरोना पेशेंट यहाँ पर पाया गया है और उसके बाद ये दो तीन लोग रह रहे हैं तो वो लॉकडाउन और जो उसका उल्लंघन किया जा रहा है इनके द्वारा, तो इनको दस हज़ार रुपये का फ़ाइन किया जाए। तो दस हज़ार रुपये की फ़ाइन की कार्रवाई श्री शिवम मॉल के मालिक के ऊपर की गई है और उनसे जुर्माना वसूल किया गया है।
सर जी, जैसा कि मरीज कल मिले थे तेरह मरीज, उसके बाद कल से आज चौबीस घंटे हो गए। चौबीस घंटे तक के प्रशासन इस बारे में क्यों संज्ञान नहीं लिए?
कहाँ पे मिले थे तेरह? यहाँ पे, यहाँ पे तो छः लोग का बताया जा रहा है, छः लोग पॉजिटिव है।
ये श्री शिवम के।
ग्यारह लोगों ग्यारह लोग का लिस्ट है सर अपने पास।
ग्यारह लोग हैं सर। चलिए, आपके हिसाब से छः भी गए हैं तो छः भी काफ़ी संख्या में होती है।
हाँ, अब ये तो हेल्थ डिपार्टमेंट से आप लोग पूछिए, मेरे ख्याल से हमारे स्वास्थ्य विभाग का, नगर निगम का यही काम है और बाजार विभाग की तरफ से कि अगर कोई अगर इस टाइप का संज्ञान में आता है तो कमिश्नर साहब के निर्देशानुसार ही आज का ये कार्रवाई की गई है।
अब ये कितने दिन तक ये इसको भी सील रखा गया है?
ये अभी मुझे ऐसी जानकारी नहीं है कि कितने दिन के लिए सील रखा गया है, लेकिन ये अभी वर्तमान में जबकि अब अभी तो लॉकडाउन लगा हुआ है तो ये तो बंद ही है अभी तो फ़िलहाल ये श्री शिवम मॉल।
तो अभी इसका तारीख अभी निश्चित नहीं हुआ है।
दो दिन बाद लॉकडाउन खुलने का है, ऐसे में फिर क्या होगा? जब पब्लिक रोड पे आ जाएगी तो इसको अगर घेराबंदी नहीं करेंगे, कंटेनमेंट जोन तो वैसे चौदह दिन के लिए बनाया जाता है।
आ, इसके, इसके, इसके ब-, इसके लिए कंटेनमेंट जोन जो है सील बंद करने का पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट के द्वारा की जाती है, गवर्नमेंट के। आप उनसे पूछ सकते हैं कि इसको।
सर आपका परिचय बताओ।
मैं दुर्गेश गुप्ता, स्वास्थ्य अधिकारी एवं बाजार अधिकारी, नगर पालिक निगम दुर्ग।
ये, श्री शिवम को लेकर जहाँ तेरह मरीज बताए जा रहे हैं पाए गए हैं, उसके बाद भी वहाँ लोग देखे जा रहे हैं, खुला हुआ है वो, उसको लेकर कुछ बताएँगे।
अभी वर्तमान में जैसे कि सबको मालूम है कि सात दिवस का जो है संपूर्ण लॉकडाउन किया गया है, जिसमें सभी प्रकार की दुकानें बंद हैं। इस संबंध में जो इंस्ट्रक्शन कलेक्टर के द्वारा जारी किया गया था, जिसमें यह निर्देश है कि ऐसा कोई प्रेमाइसेस जिसमें वहाँ श्रमिकों की रहने की व्यवस्था है, तो उस कंडीशन में ही वहाँ पर श्रमिक रह के काम कर सकते हैं। क्योंकि श्री शिवम मॉल के संबंध में ऐसा है कि वहाँ रहने की व्यवस्था नहीं है, और यदि ऐसी शिकायत अभी आई है तो अभी तत्काल मैं भेज रहा हूँ, और यदि वहाँ पर कर्मचारी काम करते पाएंगे तो कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
पिछले चार महीने से सर ये देखने में आता है, जहाँ भी कोरोना पॉजिटिव पेशेंट पाए जाते हैं उस एरिए को उतना दूर सील कर दिया जाता है, ऐसी भी कोई व्यवस्था वहाँ नहीं की गई है।
वर्तमान में चूँकि पूरे शहर को कंटेनमेंट घोषित कर दिया गया है, इसलिए जहाँ जहाँ कोरोना पॉजिटिव मिल रहे हैं वहाँ पर अलग से बैरिकेटिंग लगाने की आवश्यकता नहीं है। समस्त नागरिकों से अपील है कि वो अपने घर में रहें और कंटेनमेंट जोन के तरफ जो कड़ाई से जो पालन किया जाता है, सेम लॉकडाउन में भी वही स्थिति है, पालन करें।
सर, जैसे चौदह दिन का रहता है, एक आज वहाँ पे श्री शिवम में तेरह मरीज मिले हैं, तो चौदह दिन तक के वहाँ पे एक प्रकार से कंटेनमेंट जोन घोषित रहता है, क्योंकि लॉकडाउन तो अभी उनतीस तारीख को खुल जाएगा, जबकि वहाँ पे।
नहीं, ऐसी अभी ऐसे भी जानकारी नहीं है कि लॉकडाउन खुल जाएगा कि बढ़ेगा कि नहीं है करके, इसके संबंध में बैठक ली जाएगी, उसके बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी।
अगर खुल जाए तो फिर वहाँ पे फिर आगे कार्रवाई।
हाँ, सील रहेगा, सील रहेगा।
तो अभी आना जाना वहाँ पे प्रतिबंधित नहीं है, कोई भी आना जाना कर सकता है श्री शिवम में।
कहाँ? नहीं, अभी नहीं कर सकता।
वहाँ पे कंटिन्यू आना जाना चल रहा है, स्टाफ बदल रहे हैं।
हाँ, उसके मैं जस्ट मैंने अभी कहा कि कार्रवाई करेंगे उस पर जो है।
जी, जैसा
बारह या तेरह मरीज मिले थे वहाँ पे।
तो सर नियमतः क्या कहला जाता है कि श्री शिवम को कौन सा जोन में घोषित करेंगे या उस बिल्डिंग को सील करने हैं कि नहीं करने?
मतलब कन हाँ हाँ बिल्डिंग तो सील करने के लिए आदेश कर दिया हमने।
तो पर उसमें तो अभी भी काम चल रहा है, अभी भी अंदर सात आठ लोग हैं।
हाँ। नहीं तो एसडीएम साहब को बता दिया गया है कि वो सील करना है उसको करके कंसर्निंग।
जैसे जो अभी सात आठ लोग गए होंगे तो फिर वो उनका भी अभी ट्रेस होगा।
हाँ वो तो फिर उनका सबको आइसोलेशन करना पड़ेगा, वो क्वारंटाइन करना पड़ेगा, सबका जाँच करेंगे।
तो ये नियमतः तुरंत होना चाहिए था, इतना लेट क्यों हो गया?
पर वो घुसे क्या है? नहीं, तुरंत तुरंत बोला गया है उसको तो तुरंत बोला गया है एसडीएम साहब को। और जहाँ पे प्रशासन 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 का।
ये किनकी ज़िम्मेदारी, कौन सी विभाग की ज़िम्मेदारी रहती है वहाँ पे आइसोलेशन करने? प्रशासन में मतलब आपका निगम विभाग की रहती है कि एसडीएम?
हाँ दोनों रहते हैं, निगम के अधिकारी रहते हैं और हमारे एसडीएम साहब लोग रहते हैं।
आपके तरफ़ से कब सूचना दे दी गई थी उनको कि?
वो तो हमारा प्रोटोकॉल में तीनों लोग रहते हैं ना, जब भी पॉजिटिव केस आता है ना, निगम के कर्मचारी, प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग तीनों रहता है। स्वास्थ्य विभाग की जवाबदारी रहती है मरीज को ट्रेस करें और उनको शिफ्ट करें, इलाज करें। प्रशासन की रह...
सर नियम सर नियम की धज्जियाँ उड़ाते हुए श्री शिवम मॉल अभी तक खुला हुआ है। अगर खुदा ना खास्ता अगर कुछ अगर होता है, अगर कोई और संक्रमित होता है तो इसकी ज़िम्मेदारी किसकी रहेगी?
नहीं, ऐसा तो नहीं है, एसडीएम साहब भी खुद डील करते हैं तो वो स्वयं करेंगे उसको।
अब चलते हैं अगली खबर की ओर। रक्षाबंधन का त्योहार नजदीक है। कोविड संकट के कारण भाइयों की कलाइयाँ सूनी न रह जाए, इसीलिए ग्रामीण और शहरी अंचल में महिलाएँ राखियाँ बना रही हैं। इन राखियों में छत्तीसगढ़ की माटी की महक तो है ही, साथ ही दर्जनों महिलाओं को घर बैठे काम भी मिला है। इसीलिए अगर हम इन महिलाओं के हाथों से बनी राखियां खरीदेंगे तो ना सिर्फ इनका हौसला अफजाई होगा, बल्कि आत्मनिर्भरता के इस सफर में एक बड़ा योगदान भी होगा। दर्जनों महिलाओं को वैदिक राखियां बनाने का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। हल्दी, कुमकुम, चंदन, गोबर से बनी इन राखियों को वैदिक राखी का नाम दिया गया है। बहन भाई के स्नेह को पर्व रक्षाबंधन के पर्व पर सूत्र के इस प्यार में जब पंच द्रव्य में शामिल गोबर और मोली धागा शामिल हो जाए तो इसका महत्व और भी बढ़ जाता है। देश में बायोकाट चाइना की मुहिम के बीच चाइनीज राखियों का जमकर बहिष्कार भी हो रहा है। आपदा को अवसर में बदलने की ताकत तो है इन महिलाओं में, मगर छत्तीसगढ़ सरकार और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के प्रोत्साहन से इनको हौसला मिला है। वैदिक राखी बनाने वाली इन महिलाओं का मानना है कि हाथों से बनी राखी जब भाई की कलाई में सजेगी तो उस प्रेम का अलग ही एहसास होगा।
छत्तीसगढ़ की परंपरा को सहेजने की उनकी पहल से उनको हौसला मिला है। महापौर श्री देवेंद्र यादव ने भी महिलाओं की इस पहल की सराहना की है। संस्था के संचालक निधि चंद्राकर लंबे समय से महिलाओं को अलग अलग तरह से हुनर सिखाने में मदद कर रही हैं। इसी के माध्यम से वह गरीब गृहिणियों को अपनी संस्था में जोड़ा और मास्क निर्माण, मोमबत्ती, कपड़े के थैले और पर्स निर्माण का प्रशिक्षण उपलब्ध करवाया है। निधि का मानना है कि आज इनके पास हुनर है तो यदि शहरवासियों का सहयोग मिल जाए तो आत्मनिर्भर हो सकेंगी। इस बार रक्षाबंधन के त्योहार में बिहान की दीदियाँ बहनों के लिए झुमके कांगन और भाइयों के लिए राखियाँ बना रही हैं। महिलाओं को उम्मीद है कि ग्रामीण अंचल में उनकी राखियों और आर्टिफिशियल ज्वेलरी को पसंद किया जाएगा। इनके प्रोडक्ट्स अच्छी गुणवत्ता और कम दाम में उपलब्ध हैं। दुर्ग भिलाई से राजेंद्र गाड़े के साथ सुनील सोनी की रिपोर्ट। अब रुक कर लेते हैं अगली खबर की ओर। छत्तीसगढ़ के देवभोग में मानवता को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया है। भारतीय भीम सेना और एसडी एसडी संयुक्त मोर्चा के तत्वाधान में कार्यवाही के लिए मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा गया। आपको बता दें कि एक शव का स्वास्थ्य केंद्र में पोस्टमार्टम नहीं किया गया। विकास खंड क्षेत्र के अंतर्गत नहीं होने की बात कहकर इस शव को मैनपुरी ले जाने की बात भी कही। साथ ही आरोप है कि पोस्टमार्टम के लिए चार हजार रुपए भी लिए, तब जाकर पोस्टमार्टम हुआ। बताया जा रहा है कि परिजनों ने यह चार हजार रुपए की धनराशि बड़ी मुश्किल से अपनी गाड़ी गिरवी रख कर दी। भारतीय भीम सेना और एसडीएससी संयुक्त मोर्चा के तत्वाधान में कार्यवाही के लिए मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा गया और कहा गया कि अगर डॉक्टर चाहते हैं तो वहीं पर पोस्टमार्टम हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। इनसे परिजनों को खासा परेशानियों का सामना भी करना पड़ा है। आपको बता दें कि शुक्रवार को चलना पादर के पोर्टपारा के निवासी जयलाल का शव सड़ी गली हालत में जंगल के बीच में मिला था, जिसकी जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची। साथ ही शव को पोस्टमार्टम के लिए स्वास्थ्य केंद्र में भेज दिया, लेकिन जहाँ विकास खंड क्षेत्र के अंतर्गत नहीं होने की बात कहकर इस शव को ऑटो से 70 किलोमीटर दूर पोस्टमार्टम के लिए मैनपुर ले जाने की बात की गई, जहाँ पोस्टमार्टम करने के लिए भी चार हजार रुपए मांगा गया और मजबूर परिजनों ने अपना गाड़ी गिरवी रखकर चार हजार रुपए दिए, तब कहीं जाकर पोस्टमार्टम हो पाया, जिसे लेकर सामाजिक लोगों में काफी आक्रोश देखने को मिला। इसी दर्ज पर आज भारतीय भीम सेना और एसडी एससी संयुक्त मोर्चा के तत्वाधान में कार्यवाही के लिए मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा गया है और कार्यवाही होने की स्थिति में लड़ाई लड़ने की बात कही गई है। मामले को लेकर भारतीय भीम सेना के प्रदेश उपाध्यक्ष टेकलाल प्रधान ने कहा कि जाति विशेष को परे रखकर भी देखें तो यह मामला पूरा मानवता का शर्मसार करता है, क्योंकि डॉक्टरों द्वारा मौके पर यह देवभोग चीर घर में आसानी से पोस्टमार्टम किया जा सकता है, लेकिन अधिकारियों की बेरुखी रवैया के कारण आदिवासी परिजनों को शव को कई परेशानियों का सामना कर ऑटो में पोस्टमार्टम के लिए मैनपुर ले जाना पड़ा। इससे दुर्भाग्य और क्या हो सकता है कि पूरी वस्तु स्थिति की जानकारी होने के बाद भी अब तक लापरवाह अधिकारियों पर कार्रवाई नहीं की जा रही है। इसीलिए मुख्यमंत्री एवं प्रभारी मंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा गया। साथ ही साथ दिवस के भीतर कार्रवाई नहीं करने की स्थिति में लड़ाई लड़ने की भी चेतावनी दी गई है। प्रशासन के रवैये से मजबूर आदिवासी परिजनों को ऑटो से शव को पोस्टमार्टम के लिए जाना पड़ा था। इसके बाद भी स्वास्थ्य अमला में नरमी नहीं दिखाई गई। चार हजार रुपए की मांग की गई, जिसके चलते परिजनों को अपना वाहन गिरवी रखकर राशि देनी पड़ी तो कहीं जाकर पोस्टमार्टम हो पाया। इस मामले की जल्द से जल्द निष्पक्ष जांच की कार्यवाही के लिए ज्ञापन सौंपा गया है, ताकि आगामी आने वाले दिनों में ऐसे मानवता को शर्मसार करने वाला मामला प्रकाश में न आए। ज्ञापन सौंपने के दौरान भारतीय भीम सेना प्रदेश कार्यवाहक अध्यक्ष विशेश्वर तथा कई ऐसे कार्यकर्ता मौजूद रहे। देवभोग से संवाददाता लोकनाथ सोरी की रिपोर्ट।
मरकाम जी, किस मुद्दे को लेकर एसडीएम साहब को ज्ञापन सौंपा गया?
हमने बीते चलना पदर जो घटना घटा, आदिवासी युवक जो लापता भी रिपोर्ट दर्ज करवाया गया था और उसके दरमियान कुछ दिन के बाद उसका सड़े गले लाश मिला, लेकिन हम हम तो उनको कहीं फरार है, अज्ञात है बोल के लिख दिए थे, परंतु वास्तविक में वो उसका है या नहीं, अगर है तो उसका सही जानकारी हो बोल के हमने माननीय भूपेश बघेल को भी दिया है और ताम्रध्वज साहू प्रभारी मंत्री को भी दिया गया है। अगर सात दिन के अंदर हम लोगों का कार्रवाई अगर सुनाई नहीं होगा तो हमारे संयुक्त मोर्चा की ओर से प्लस भीम सेना की ओर से रोड में अखंड ऐसे चक्का जाम होने का संभावना है और वही रणनीति हम बनाए हैं। और जो जो यहाँ कर्मचारी जो यहाँ की सड़े गले लाश को स्थल में भी पीएम हो सकता है और हो रहा है, पर क्या पुलिस का लापरवाही है या स्वास्थ्य विभाग का लापरवाही है, वो हम लिख के दिए हैं, वो उच्च अधिकारी उनका जांच किया जाए। परंतु यहाँ से रिक्शा में लेके गए और चार हज़ार रुपया मांग किए और ऐसे गरीब परिस्थिति आदमी चार हज़ार भी दिया और अभी तक के क्या होगा, हम एक चेतावनी दिए हैं, अगर नहीं होगा तो उग्र आंदोलन भी होगा।
तो प्रधान जी किस विषय को लेकर एसडीएम साहब को ज्ञापन सौंपा गया?
जो चलना पदर का घटना हुआ, जो हमारे बहुजन समाज के व्यक्ति फांसी लगाने के बाद उनके शव को पोस्टमार्टम ऑटो से लिया गया और वहाँ पहुँचाने के बाद चार हज़ार रुपये लेकर पोस्टमार्टम किया। उस विषय में कार्रवाई को लेकर हमने ज्ञापन सौंपा है एसडीएम साहब को और साथ ही चेतावनी भी दिया है कि सात दिवस के भीतर अगर कार्रवाई नहीं किया जाता तो हम आने वाले दिनों में बिल्कुल धरना प्रदर्शन करेंगे और हो सके तो हम स्वास्थ्य मंत्री का बंगला घेराव भी करेंगे ताकि आगामी दिनों में ऐसे मानवता को शर्मसार करने वाला घटना सामने ना आए। इसकी इस संबंध में हमने एसडीएम साहब के नाम ज्ञापन सौंपा है ताकि जल्द से जल्द संबंधित दोषी अधिकारियों पर कार्रवाई किया जाए।
अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। छत्तीसगढ़ के दुर्ग भिलाई में पुलिस की मुस्तैदी से दो बाइक चोर डेढ़ घंटे के बाद ही पुलिस के हत्थे चढ़े। आपको बता दें कि पुलिस अधीक्षक प्रशांत ठाकुर एवं अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक रोहित कुमार झा के मार्गदर्शन में लगातार जिले को भय मुक्त बनाने एवं अपराधियों पर नकेल कसने के लिए कार्यवाही की जा रही है। इसी क्रम में छत्तीसगढ़ के दुर्ग सीएसपी विवेक शुक्ला को गत रात्रि गश्त में निकले थे। उन्होंने सजगता और सतर्कता का परिचय देते हुए दो ऐसे चोर को पकड़ा जो एक बाइक चोरी की घटना को अंजाम देकर दीपक नगर में एटीएम में भी चोरी का प्रयास कर रहे थे। बता दें कि गश्त के दौरान जब सीएसपी दुर्ग की नजर दो संदिग्ध युवकों पर पड़ी तो गाड़ी को देखकर छुपने का प्रयास कर रहे थे। ऐसे में गाड़ी रोककर उन्हें रोकने का प्रयास किया गया, परंतु उनके द्वारा भागने का प्रयास किया गया। बाद में सीएसपी द्वारा चोरों को पकड़ा गया। पकड़े जाने पर उनके द्वारा गुमराह करने की कोशिश की गई। संदेह होने पर आसपास सर्च करने पर वहां पर एक मोटरसाइकिल बरामद हुई जिसे वे चोरी कर अपने साथ लाए थे। साथ ही उनके पास एक रोड तथा एक छोटा सा चाकू भी बरामद हुआ। आरोपियों ने स्वीकार किया कि यह मोटरसाइकिल वह अस्पताल वार्ड दुर्ग स्थित मकान के सामने से करीब डेढ़ घंटे पहले चोरी कर कर लाए हैं। दुर्ग भिलाई से राजेंद्र गाड़े के साथ सुनील सोनी की रिपोर्ट।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.